नमस्कार दोस्तों, BED vs BTC मामले पर एक मामला हाई कोर्ट से फिर से सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुका है और BED vs BTC मामले पर एक बार पुनः आपको माननीय सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई देखने को मिलेगी और इस बार एक नहीं दो सुनवाई आपको देखने को मिलने वाली। दोस्तों आपको मैं बता दूं कि मध्य प्रदेश जबलपुर हाई कोर्ट में जो एक मामला चल रहा था उस पर मध्य प्रदेश सरकार माननीय सुप्रीम कोर्ट गई थी। वहां से फैसला हुआ 8 अप्रैल 2024 को और तीन शर्तों के साथ 11 अगस्त 2023 से पहले प्राथमिक स्कूलों में ज्वाइन किए हुए सभी बीएड शिक्षकों को राहत दी गई। उसके बाद जबलपुर हाई कोर्ट में पुनः सुनवाई हुई और फाइनल सुनवाई होने के साथ ही जज साहब ने मध्य प्रदेश में भी ऑर्डर को रिजर्व कर लिया। इसके बाद हम आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट की तरफ से एक बड़ी अपडेट देखने को मिली थी। आपको पता होगा कि छत्तीसगढ़ में लगभग 3500 चयनित बीएड शिक्षकों को बाहर कर दिया है, ठीक। और बाहर करने के साथ ही ये कहा है कि छः हफ्ते का समय जो है उन्होंने सरकार को दिया। उन्होंने छः हफ्ते का समय सरकार को दिया और छः हफ्ते में बीएड को बाहर करते हुए वहां पर डीएलएड को नौकरी देने की बात कही गई, छः हफ्ते का समय, ठीक। जिससे जो वहां पर 3500 बीएड जो नौकरी पाए थे उनका जो भविष्य है वो अंधेरे में आ गया। अब इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए वहाँ के जो बीएड चयनित शिक्षक थे, जो नौकरी कर रहे थे, वो चुप नहीं बैठने वाले थे और उन्होंने एक याचिका फाइल की माननीय सुप्रीम कोर्ट में। आप ये देख सकते हैं, डायरी संख्या अठारह सात सौ पैंतीस ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस, ये देखिए, Harishankar versus state of Chhattisgarh. अब ये जो याचिका है वो तेईस चार दो हज़ार चौबीस को फाइल की गई है। अभी इसकी एसएलपी संख्या नहीं मिली है, लेकिन इसमें लिखकर आ रहा है case under defect list valid for 90 days. तो ये चीज़ें दिखाकर सोशल मीडिया पर आपको बताई जा रही हैं कि ये जो केस है वो खारिज हो चुका है, खत्म हो चुका है, इस पर सुनवाई नहीं होगी, ये चीज़ बताई जा रही है। यानी कि जो छत्तीसगढ़ के बीएड हैं उनका मामला सुप्रीम कोर्ट में नहीं सुना जाएगा, ये सब चीज़ें दिखाकर बताई जा रही हैं, ठीक। ये दोस्तों गलत है। ये ऐसा है case under defect list valid for 90 days, ये लगभग लगभग हर नया जो मामला दाखिल होता है उसमें लिखकर आता ही है, क्योंकि जो संबंधित कागजी कार्रवाई होती है, जो संबंधित पेपर जो है माननीय सुप्रीम कोर्ट में सबमिट करने होते हैं अधिवक्ताओं के माध्यम से, उसमें कुछ ना कुछ धीरे धीरे अपडेट किए जाते हैं पेपर्स, तो इस कारण से ये चीज़ें लिखकर आती हैं। और जैसे ही जो पेपर्स यहाँ पर बताए हो गए होंगे, जैसे ही वो सारे फाइनल पेपर्स यहाँ पर सबमिट हो जाएंगे, ये चीज़ें हट जाएंगी और तुरंत यहाँ पर एक लिस्ट की डेट दिखने लगेगी, एसएलपी संख्या वगैरह दिखने लगेगी, ठीक है। एक एसएलपी संख्या मिल जाएगी और वो यहाँ पर दिखने लगेगी। साथ में दिखने लगेगा कि एज ए फ्रेश केस किस तारीख को यह मामला सुना जाएगा, तो वो जल्द ही है। अब ये आप मानकर चलिए कि मई में इस मामले को सुना जाएगा, ठीक है, मई में कंफर्म इस मामले को सुना जाएगा। और जो छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट ने 3500 बीएड चयनितों को पूरी तरह से बाहर कर दिया है, उसको लेकर क्या फैसला सुप्रीम कोर्ट का रहने वाला है, वो चीज़ें आपको हाई कोर्ट ने जो बाहर कर दिया सुप्रीम कोर्ट से आपको देखने को मिल जाएगा। तो ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा, बस एक से दो हफ्ते में इस मामले पर सुनवाई शुरू होगी। अब इसके साथ एक चीज़ और है, एक मामला इसके साथ रवि कुमार का वो भी लगा हुआ है, ठीक है, वो भी साथ में सुना जाएगा। तो दो तरह से मामले यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में अब आपको सुनने को मिलेंगे, देखने को मिलेंगे। अब वो ये जो मामला है वो छत्तीसगढ़ का है और यहाँ पर एक चीज़ अलग ये देखने को मिलेगी कि यहाँ की जो छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट है उन्होंने पैंतीस सौ जो बीएड नौकरी पाए थे उनको पूरी तरह से बाहर भी किया है साथ में, ठीक है। अब इस पर सुप्रीम कोर्ट क्या कहती है ये एक बड़ी बात होगी। जैसे ही सुनवाई होती है हम इस पर पूरी डिटेल से आपको जानकारी ज़रूर देंगे। हम आपकी जानकारी के लिए इसमें एक बात से आपको और अवगत करा दें कि ये जो छत्तीसगढ़ वाला बीएड वाला मामला है ये पहले भी सुप्रीम कोर्ट जा चुका है, समझ रहे हैं, पहले भी ये जा चुका है। और हम आपको बता दें कि हाई कोर्ट ने इस पर रोक लगाई थी कि जो ये बीएड हैं जो उन्होंने आवेदन किया है ये जो है आगे काउंसलिंग वगैरह नहीं कराएंगे इसी मामले पर जिस पर इनको बाहर किया गया है। तो ये लोग सुप्रीम कोर्ट गए थे और सुप्रीम कोर्ट ने वहाँ पर आदेश दिया था कि आप इन लोगों को काउंसलिंग करवाने दीजिए, नियुक्ति पत्र लेने दीजिए और नौकरी करने दीजिए। फिर जो ये छत्तीसगढ़ में मामला हाई कोर्ट में पेंडिंग चल रहा है, इस पर जो भी ऑर्डर आएगा उसके आधार पर इनको अगर बाहर निकालने का आदेश आएगा तो बाहर निकाल दीजिएगा, अगर इनके पक्ष में फैसला आएगा तो इनको नौकरी करने दीजिएगा। इस तरह का फैसला सुप्रीम कोर्ट ने दिया था। सर राज्य सरकार को कहा था ये चीज़ें कि आप छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट का जो फैसला है उसको फॉलो करिएगा। तो उसी क्रम में अब ये छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट का फैसला आया है कि भाई जो है पैंतीस सौ जो बीएड को नौकरी आपने दी है उनको निकालते हुए छः हफ्ते में आप डीएलएड को नौकरी दीजिए। तो अब राज्य सरकार इस पर जल्दी पत्र भी जारी करने वाली है और अब जो बीएड के चयनित छात्र हैं वो सुप्रीम कोर्ट भी पहुंच गए हैं। तो अब इस पर सुप्रीम कोर्ट क्या कहती है ये चीज़ें भी देखने वाली होंगी, क्योंकि पहले भी मामला वहां सुना जा चुका है, हाई कोर्ट भेजा गया था। तो अब इस पर सुप्रीम कोर्ट क्या एक्सेप्ट करती है, क्या वहां से निर्णय निकल कर आता है, क्या चीज़ें देखने को मिलती हैं, वो चीज़ें जल्द ही सामने आपके होंगी। मई में सुनवाई हो जाएगी। इसके साथ आपको मैंने बताया कि जबलपुर हाई कोर्ट में मध्य प्रदेश वाला जो मामला है वो भी पूरी तरह से रिजर्व हो चुका है, ठीक है। सरकार से कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां मांगी गई हैं, ऑर्डर मैंने दिखाई दिया है, तो उस पर भी जल्दी ही आपको ऑर्डर देखने को मिलेगा। और जानकारी ये है कि मई के फर्स्ट वीक में उस पर संबंधित जो ऑर्डर है वो रिलीज़ हो जाएगा, जो रिजर्व आदेश है वो रिलीज़ हो जाएगा। तो वहाँ से भी एक बड़ी अपडेट देखने को मिलेगी कि जो मध्य प्रदेश का बीएड है वो अपनी नौकरी में सुरक्षित रहेगा या नहीं रहेगा, क्योंकि वो सुप्रीम कोर्ट से होकर आ ही चुके हैं। अब उस पर जो उनका अंतिम आदेश रहेगा वो आपका देखने को मिलेगा।
मध्य प्रदेश जबलपुर हाई कोर्ट से, तो वो जो ऑर्डर होगा वो उन पर लागू होने वाला है। एक चीज़ ये रहने वाली है। इसके साथ अभी हाल ही में आपने देखा कि कलकत्ता हाई कोर्ट वाला आपने देखा, वहाँ पर न्याय न्यायपालिका के माध्यम से जो पूरा सुप्रीम कोर्ट का 8 अप्रैल 2024 वाला आदेश था पूरा उठाकर सेम टू सेम जो है डिट्टो एकदम वैसा का वैसा रखा गया, और साफ तीन शर्तों के साथ कि अगर आपकी भर्ती सब्जेक्ट टू आउटकम है या आपके विज्ञापन को माननीय न्यायालय में चैलेंज किया गया है या बीएड को अयोग्य करार दिया गया है प्राथमिक शिक्षक के पद के लिए, तो इन तीनों मामले में बीएड को नौकरी से बाहर निकाला जाएगा। इस तरह का सेम टू सेम जो है माननीय सुप्रीम कोर्ट का फैसला उठाकर रखा गया। तो उस फैसले से वहाँ के जो बीएड छात्र थे जो बतौर शिक्षक नौकरी कर रहे थे, जो लोग इस तरह से सही ठहराए गए वो नौकरी कर रहे हैं, जो सही नहीं पाए गए वो नौकरी से बाहर निकालने के कगार पर आ चुके हैं। तो कहीं ना कहीं तरह तरह के जगह पर तरह तरह के फैसले देखने को मिल रहे हैं। कहीं पर कोई सुरक्षित है, कहीं पर कोई असुरक्षित हो रहा है। तो जगह जगह पर जगह जगह पर तरह तरह के फैसले देखने को मिल रहे हैं। अभी उत्तर प्रदेश में भी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती पर कोई भी फैसला नहीं देखने को मिला है, क्योंकि कोई भी सुनवाई इस पर नहीं देखने को मिल रही है। तो ये भी एक प्रक्रिया यहाँ पर फंसी हुई है। लेकिन अभी हाल ही में आपको मध्य प्रदेश का ऑर्डर देखने को मिलने वाला है और छत्तीसगढ़ में हाई कोर्ट ने जो बाहर निकाला है उस पर सुप्रीम कोर्ट से नई सुनवाई का भी फैसला आपको देखने को मिलेगा। तो कई सारी अपडेट्स आने वाली हैं। सभी अपडेट्स को पाने के लिए आप इस चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करके रखिएगा, क्योंकि BED vs BTC मामले पर हर एक लेटेस्ट अपडेट हम आपके साथ शेयर करते रहते हैं। धन्यवाद।